आप सब के बीच फिर से एक नया आई ड्रॉप्स को लेकर आ गए हम इस आई ड्रॉप्स के बारे में पूरा डिटेल से आपको रिभ्यू करेंगे और इसमें जो मिला हुआ कंपोजिशन है मौक्सी फलक्सासीन इसका किस परकार के आँख से समबंदी समस्या में यूज़ किय जाता है क्योंकि यह एक एंटिवाइटिक दबाई है तो बहुत सारे आँख के समस्या में यूज़ किया जाता है लेकिन आपको बताएंगे कि विशेश रूप से डॉक्टर किस परकार के इस्थिति या कंडिशन होने पर इस दबाई को प्रिस्क्राइब करते हैं इसे किस कमपनी के द्वरा बनाया जाता है और इन सभी चीजों के बारे में जानकारी देंगे कि आपको यदि इस परकार की समस्या है तो इसमें साब्द होनी क्या बरते हैं और इसका साइड इफेक्ट क्या है तो चलिए आप लोग वीडियो में बने रहिए औक्सी फलक्ससीन 5 ml का इसका ड्रॉप है और इसे साइनो भाया फर्मसीटिकल्स के द्वरा बनाया जाता है और इसे आप संलाइट यानि सुर्के परकास से दूर रखें और पचीश डिग्री से कम टमप्रेशर पर रखें यानि आप हीट से इसे दूर रखें तो या दबाई ज्यादा सुरक्षि मेडिसीन है और इसका यूज आप यदि आपके आँख का ओप्रेशन हुआ है उसके बाद आपके आँख में दर्द रहता है सूजन हो गया है या फिर घाव सही रूप से नहीं ठीक होने के कारण उसमें संकर्मन यानि बेक्टेरियल संकर्मन हो जाता है और बेक्टेरियल स surgery ठीक रूप से नहीं हुआ है या आपका सकते हैं कि हमारा surgery successful नहीं हुआ है तो इस परकार के condition में आप इस दबाई का यूज़ कर सकते हैं इसके साथ यदि आपके आँख की मध पर सूजन हो गया है यानि आपके आँख के मध भागों में सूजन हो गया है जिसे हम uvitis या uva disease norm से जानते हैं और जिसे हम एक परकार का सूजन कहते हैं इसमें आपको सूजन या दर्द होने पर या दर्द जैसा महसूस होने लगे तो आप इस drop का यूज़ कर सकते हैं के लावे यदि आपके आँख के रंगीन हिसे जिसे हम आईरिस कहते हैं इसमें सूजन हो गया हो आँख बार बार मलने के इक्षा करता है या उसमें खुजली या इचिंग जैसा आपको महसूस होता है और हर बक्त आपको इचिंग जैसा महसूस होता है तो इस परकार के करन कोई सूजन या इंफेक्षन हो गया है तो अभी आप इस ड्रॉप का यूज कर सकते हैं अब हम इसकी साब्ध होनी की बात करते हैं यदि आप धूप में जाते हैं तो उससे जाने से बचें क्योंकि यह हमारे आँखों पर अगर आपके आँख का टिसू कमजोर है तो व आपको या जल्दी ही बेनिफिट देगा अब हम इसकी साइट इफेक्ट ही बात करें तो इसका साइट इफेक्ट थोड़ा बहुत देखने को मिलता है कई सारे पेसेंट में तो आपके आँख क्या सपास खुजली होगा लालपन जैसा महसूद हो सकता है तो घबरोने की परकारे में सला जरूर ले और इस डुराप को आप सावधानी से यूज करें आँख के सिवा ये और कहीं और पर ना हो तो आप समझ गया होगे कि किस परकार के आँख की समस्या और किस परकार के घा हो जाया या सरजरी के बाद इसका यूज करें तो वीडियो को देखने के लिए धन्वाद मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में आपको किसी परकार के मेडिकल से संबंधित जानकाई लेना हो या मेडिकल कोर्स के बारे में जानकाई लेना हो या किसी परकार के विमारी से सम्बंदित कोई दबाई के बारे में जौन काई लेना हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सस्क्राइब जरूर करें और यह वीडियो यदि हमारे फेस्बुक पेज अंजेस हेल्थ एंड मेडिसीन पर देख रहे हैं तो उसे फोलो जरू करें जह हींदा